अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, welcome back. आज हम जा रहे हैं अपने गांव के पास ही एक जो ईंटों वाला भट्ठा है वो बन रहा है, तो वो हम आपको दिखाएंगे कि उस पर कैसे काम होता है और अभी उस पर कितना काम हो गया, कब तक वो स्टार्ट हो जाएगा, ये सारी चीज़ें हम आपको जाकर दिखाते हैं।
ਜੇ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ 800 ਕੱਢਣਾ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ 1000 ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ। ਇੱਥੇ 800 ਵੀ ਔਖੀ, ਉੱਥੇ 1000 ਵੀ ਸੌਖੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਗਲਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ।
सही। ले सर, हम पहुंच गए मतलूबा जगह पे और आपको दिखा रहे हैं। ये है भट्ठा भी तैयार हो रहा है। तो ये जो खाली जगह इसमें नज़र आ रही है जहाँ ये आदमी जा रहा है, ये इधर ये इसके चारों तरफ जो कच्ची ईंटें हैं वो जोड़ी जाएंगी। ये कच्ची ईंटें जो पड़ी हुई हैं सामने आपको नज़र आ रही हैं, ये बना कर रखी हुई हैं, तो ये इधर जोड़ी जाएंगी। और फिर इसके ऊपर वो एक चिमनी अभी बनने वाली है, गोल सी जो लंबा सा होता है, तो फिर इसके ऊपर आग जलाई जाएगी और वो ईंटें जो हैं वो मड वाली ईंटें जो हैं वो तैयार हो जाएंगी, पुख्ता ईंटें बन जाएंगी, पक्की ईंटें बन जाएंगी। तो अभी ये स्टार्ट हो रहा है, अभी इसका काफ़ी काम फिनिश हो चुका है। तो ईंटें मड की जो ईंटें हैं वो भी तैयार हो चुकी हैं। तो अभी आपको दिखाता हूँ मैं, ये देखें ये नीचे सुराख बने हुए हैं इनके नीचे से, यानी कि ये धुआं वगैरह ये इस तरह के आगे तकरीबन 12-13 ये सुराख हैं। तो ये इसमें से यानी कि ऊपर इसके जो है जहाँ पे आपको मट्टी नज़र आ रही है, बांस नज़र आ रहा है, इसके ऊपर आग वो जो होती है वो जलाई जाएगी। इसके अंदर से ये जो छोटे छोटे सुराख हैं इनके अंदर से धुआं वगैरह जो है वो यानी कि जो तपश होती है वो ईंटों को चाहेगी और ईंटें जो हैं वो फिर जो है मड वाली ईंटें हैं वो पुख्ता बन जाएंगी, यानी कि पक्की ईंटें बन जाएंगी। ये आप इस तरफ देख रहे हैं, ये तो ये आगे आगे तक जो है इधर पक्की जो मड की ईंटें हैं वो जोड़ दी जाएंगी इसके ऊपर। ये जो आप लाइन देख रहे हैं, दूसरी तरफ भी मैं आपको जाकर दिखाता हूँ। तो इसी तरह उधर भी है, ये चारों तरफ इसके जो है वो कच्ची ईंटें जो हैं मड की बनी हुई ईंटें वो जोड़ दी जाएंगी। तो फिर इसके ऊपर आग वगैरह जलाई जाएगी। अभी तो ये स्टार्ट हुआ हुआ है, यानी कि इसका बहुत सारा काम हो गया है, अभी फिनिश तो नहीं हुआ, लेकिन अभी कुछ हद तक इसका काम जो है ना फिनिश होने वाला है, क्योंकि ये मड की ईंटें भी तैयार हो गई हैं काफ़ी सारी, और ये जो इस जहाँ ये जोड़नी है वो भी तैयार हो गई है। और अभी सिर्फ इस पर वो जो सेंटर में चिमनी बनती है वो बनेगी और तब तक जो है ये मड की ईंटें इसके अंदर जोड़ देंगे। मैं आगे जाके आपको दिखाता हूँ कि अभी ये सफाई वगैरह की जा रही है, पानी वगैरह छिड़काव करके इसको बिल्कुल इक्वल यानी कि बराबर किया जाएगा और फिर इसके ऊपर ईंटें जो हैं वो जोड़ दी जाएंगी। ये सुराख इनसे जो आएगा ना ऊपर इसके आग जलाई जाएगी, इसमें से इन सुराखों में से निकलेगा वो धुआं वगैरह या जो उसको कहते हैं उसका जो तपश होती है वो आएगी आगे की तरफ और ईंटें जो हैं वो पुख्ता होएंगी, आग यानी कि जलेगी तो वो पुख्ता हो जाएंगी। तो ये जो दीवारें हैं ये आप देख रहे हैं, दीवारों के ऊपर जो मड का गारा यानी कि गोबर बना कर ना उसको लगाया गया है। आगे कुछ मज़दूर लगे हुए हैं, वो लगा भी रहे हैं, वो भी आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह लगाया जाता है। तो ये लगाया गया है ताकि जो यानी कि बिल्कुल ये प्लेन हो और इसके अंदर जो ईंटें होंगी उनको यानी कि ये जो है ना इसकी तपश पहुँचे, बाहर ना जाए। तो इसलिए ये इसको इक्वल किया जाता है, नीचे से भी कोई ऊंची नीची जगह ना हो ताकि ऊपर जो आग जलाई जाएगी वो बराबर बिल्कुल हो। ये एक इसका एग्ज़िट का रास्ता है, एक जिधर मैं खड़ा था एक उधर एग्ज़िट का रास्ता है और एक ये सामने है। ये देखें, ये अभी जो है ये गोबर जो है ना मड का बना के, गोबर जो होता है यानी कि गारा टाइप बना के उसको लगाया गया ऊपर दीवारों के, और पक्की ईंटें की दीवारें की गई थी और उनके ऊपर जो है ये मड जो है ना उसको लेप किया गया। तो इसी तरह आगे जाके ये आप जहाँ पे मैं जा रहा हूँ पैदल, ये आप देख रहे हैं <clears throat> इधर भी ईंटें जोड़ी जाएंगी चारों तरफ और ये एक एग्ज़िट का रास्ता है। इधर जहाँ पे कुर्सियाँ पड़ी हैं इधर इसके यानी कि चारों तरफ इसके मड की ईंटें जो है ना वो जोड़ दी जाएंगी तरतीब वाइज, और फिर इनके ऊपर जो है ना वो आग वगैरह जलाई जाएगी और ये पुख्ता हो जाएंगी। तो आगे हम जाके आपको दिखाते हैं जो इसका जहाँ पे मड की ईंटें तैयार हो रही हैं वो किस तरह से तैयार होती हैं। वो मड जो जिसको वो जिसकी ईंटें बनती हैं वो मट्टी को तैयार करने में उनको कितना वक्त लगता है, कैसे वो तैयार होती हैं, ये चीज़ें भी आपको सारी आगे जाके दिखाता हूँ। तो इंशाल्लाह आप कोशिश मैं करता हूँ कि आपको मैं वहाँ किसी मज़दूर बंदे से भी बात करवाऊँ ताकि आप समझ सकें कि इसके लिए कितनी मेहनत होती है। और ये हमारे गांव के बिल्कुल पास ही बन रहा है। पहले हमारे गांव से काफ़ी दूर थे, हमारे गांव के लोग जो हैं वो मज़दूरी करने के लिए उनको काफ़ी दूर जाना पड़ता था। तो अब जो है वो घर से बाहर निकले तो घर के आगे ही समझ लो ये है, तकरीबन हाफ़ किलो 3-4 एकड़ का सफ़र है। उसके बाद ये आगे जो है ना ये मज़दूर जो हैं ये अपना काम कर रहे हैं। तो चले आए, मैं आपको दिखाता हूँ, वहाँ पर लेके जाता हूँ जहाँ पर ये जो मड की ईंटें हैं वो तैयार हो रही हैं, जो इसके अंदर अभी जोड़ी जाएंगी। चले आए तो वो आपको दिखाता हूँ। तो नाज़रीन ये देखें, आप देख सकते हैं कि हम वहाँ पे पहुँच गए हैं जहाँ पे ईंटें तैयार हो रही हैं मड की। और ये अभी यानी कि जितनी उन्होंने मट्टी लेनी होती है उतनी मट्टी ली जाती है। मट्टी लेने के बाद फिर इसके अंदर डाला जाता है। ये जो इनके पास सांचा सा बना हुआ है, इसमें डालने के बाद इसको उल्टा कर दिया जाता है और ईंट जो है वो तैयार हो जाती है। ये देखें, इसके बाद फिर सांचा पकड़ा जाता है और मतलूबा जितनी उनको ज़रूरत होती है मट्टी, उतनी मट्टी ली जाती है और उसको फिर उसके अंदर डाल दिया जाता है। ये देखें, फिर डालने के बाद जो है फिर वो तैयार हो जाती है ईंट और उसको उल्टा करके बाहर निकाल देते हैं। तो इसी तरह ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहता है। इतनी सारी इन्होंने ईंटें बना ली हैं, तो इसी तरह ये बनाते हैं। ये पहले मड जो है तैयार की जाती है, उसके बाद जो है इधर जगह जगह पे थोड़ी थोड़ी जगह पे रखी जाती है। जैसे जैसे आगे बंदा चलता जाता है तो फिर वो उसको यूज़ करता जाता है। तो इसी तरह से फिर यानी कि ये हज़ारों के हिसाब से जो ईंटें बनाते हैं डेली। तो फिर इसके बाद इनको खुश्क किया जाता है, इधर रखा जाता है, जैसे अभी पड़ी हुई हैं इधर रखा जाता है, ऐसे ही लाइन वाइज। फिर अगले दिन इनको जो है, जैसे ये आप पीछे देख रहे हैं जैसे खड़ी हुई हैं ईंटें, इनको ऐसे खड़ा कर दिया जाता है ताकि उनको चारों तरफ से हवा लगे और वो जल्दी खुश्क हो जाएं। जब वो खुश्क होकर थोड़ी हार्ड हो जाती हैं तो उसके बाद फिर जो भट्ठा है ईंटों वाला उधर इनको ले जाया जाता है और उधर तरतीब वाइज इन्होंने जोड़ के फिर उसके ऊपर जो है आग जलाई जाएगी और ये मड की ईंटों से पक्की ईंटों में शिफ्ट हो जाएंगी। ये इनका प्रोसेस है। अभी हम कोशिश करते हैं यहाँ किसी मज़दूर से बात करते हैं तो उनका क्या कहना है, उनको कितना फ़ायदा हो रहा है, वो डेली की कितने ईंटें बना रहे हैं, कितने बंदे काम कर रहे हैं। तो चले आए बात करते हैं उनसे।
ਕੋਈ 2 ਰੁਪਈਆਂ ਦਾ ਤੇਲ ਸੜ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੀ ਸਾਨੂੰ ਬਚਤ ਹੋਈ, ਤੂੰ ਵਜੇ ਸਾਨੂੰ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ।
ਸਹੀ।
ਵੀ ਜੇ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ 800 ਕੱਢਣਾ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ 1000 ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ। ਇੱਥੇ 800 ਵੀ ਔਖੀ, ਉੱਥੇ 1000 ਵੀ ਸੌਖੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਠੀਕ ਹੈ।
ਸਹੀ।
ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਗਲਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਇਹ ਗਲਦੀ ਏ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚੀਪ ਜਾਂਦੀ।
ਸਫਾਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਸਹੀ।
ਸਫਾਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਸਫਾਈ ਮਿੱਟੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆਣੀ। ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਕੰਮ ਹੈ ਵਿੱਚ ਸੱਚੇ ਦੇ ਪਾਉਣੀ। ਜੇ ਉਹ ਅਗਰ ਉਹਦੀ ਸਫਾਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਉਹ ਮੁੜ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਗੁਨਾਹ ਹੈ।
ਸਹੀ। ਹਾਂ,
ਜੇ ਨਾ ਬਣੇ ਇੱਟ ਸਹੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋੜਾ ਉਹਦੇ ਇੱਟ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੋਨਾ ਤਾਂ ਖਰਾਬ ਹੋ ਹੀ ਜਾਣਾ।
ਸਹੀ। ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਤਾਂ ਹੋਇਆ ਨਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਘਰ-ਬਾਰ ਛੱਡ ਕੇ, ਤੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਣ ਕੋਲੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੈ ਘਰ।
ਤੇ ਫਾਇਦਾ ਇਹ ਹੀ ਹੋਇਆ ਵੀ ਇਹ ਤੇਲ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ 2 ਰੁਪਈਆਂ ਦਾ ਸੜਦਾ, ਉਹਦੇ ਫਾਇਦਾ ਹੋਇਆ।
ਹਾਂ। ਹੂੰ
ਉਹ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਉੱਥੇ 1000 ਕੱਢ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਸੌਖੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਇੱਥੇ 800 ਨਿਕਲਦੀ, ਔਖੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ।
ਹੂੰ ਹੂੰ।
ਫਾਇਦਾ ਤਾਂ ਮੁੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਸਗੋਂ ਕੁਝ ਨੁਕਸਾਨ ਹੀ ਹੋਇਆ।
ਸਹੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਮਿੱਟੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੈਗੀ ਉਹ।
ਹਾਂ, ਵੀ ਇਹ ਮਿੱਟੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ।
ਹੂੰ।
ਮਿੱਟੀ ਬਾਹਰੋਂ ਅਗਰ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇਣ ਫਿਰ ਫਾਇਦਾ।
ਸਹੀ।
ਮਿੱਟੀ ਬਾਹਰੋਂ ਚੰਗੀ ਮਿੱਟੀ ਆ ਜਾਵੇ, ਉਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦੀਆਂ ਵੀ ਕੱਢ ਜਾਣੀਆਂ ਨੇ, ਸੋਹਣੀਆਂ ਵੀ ਕੱਢ ਲੈਣੀਆਂ ਨੇ।
ਹੂੰ। ਸਹੀ।
ਤੇ ਇਸ ਮਿੱਟੀ ਨਾਲ ਇੱਟ ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ, ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਹੀ ਰਹੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਛੱਪੜ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਜਨਾਨੀਆਂ ਇੱਥੋਂ ਮਿੱਟੀ ਲੈਂਦੀਆਂ ਲਿੰਬਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮਿੱਟੀ ਚੰਗੀ ਪੱਕੀ ਮਿੱਟੀ ਵੀ ਉਹ ਲਿਆਵੋ ਉੱਥੋਂ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਤਾਂ ਚਾ ਸਕਦੀਆਂ।
ਹਾਂ ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ।
ਇੱਥੋਂ ਲਿਜਾਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ ਜਨਾਨੀਆਂ ਮਿੱਟੀ ਚਾ ਚਾ ਕੇ, ਜੰਗਲ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਲਿਆਓ।
ਹਾਂ ਹਾਂ
ਇਹਦੇ ਤੇ ਤਾਂ ਪੋਚਾ ਹੈਗਾ, ਇਹਦੀ ਇੱਟ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀ।
ਹਾਂ।
ਇਹ
ਤੇ ਡੇਲੀ ਦੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਇੱਟਾਂ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ?
ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਦੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਬੰਦਿਆਂ ਤਾਂ 800-700 ਮਸੇ ਕੱਢਨੇ ਆ।
ਹੂੰ।
ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮਿੱਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੀ, ਤੇ ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਜੀ ਇਹਦੇ?
ਇਹਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਅਸੀਂ ਪੱਟਿਆ ਇਸ ਲਈ
ਹਾਂ।
ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਸੀਂ ਆਏ
ਕੱਲ੍ਹ 10 ਕੁ ਵਜੇ ਕੋਲ ਪੱਟਿਆ, ਮੋੜੇ ਨੂੰ ਭਿਆ, ਮੋੜੇ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਸ਼ਾਮ ਆ ਕੇ ਪਰਤਾਇਆ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਆਇਆ ਤੇ ਮੁੜ ਆ ਕੇ ਪਰਤਾਈ ਤੇ ਮੁੜ ਠੱਪ ਠੱਪ ਕੇ ਤੇ ਕੱਢਦੇ ਪਏ ਤੇ ਕੰਮ ਉਵੇਂ ਦਾ ਮੁੜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਜੀ।
ਹੂੰ ਹੂੰ ਹੂੰ। ਸਹੀ। ਹੂੰ। ਸਹੀ, ਮਿਹਨਤ ਤਾਂ ਬੜੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ।
ਮਿਹਨਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮਿੱਟੀ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ ਮੁੜ
ਹੂੰ।
ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਖੜੋ ਖਾਂ
ਵੀ।
ਸਹੀ।
ਦਿਖਲਾਉਣਾ ਜੇ ਤਾਂ ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀ?
ਸਾਡੀ ਬਣਨੀ।
ਹਾਂ, ਇਹਦਾ ਇਹ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁਖਿਆਈ ਹੈ, ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁਖਿਆਈ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸੁਖਾਈ ਹੈ। ਜੇ ਅਗਰ ਮਿੱਟੀ ਬਾਹਰੋਂ ਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ, ਜੇ ਬਾਹਰੋਂ ਨਾ ਆਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜ਼ਲਾਲਤ ਹੀ ਹੈ।
ਇਹ ਮਿੱਟੀ ਕੀ ਹੈ, ਚੀਕਨੀ ਦਾ ਕੋਈ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਰੇਤਲੀ, ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਹੁੰਦਾ?
ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮਿੱਟੀ ਛੱਬਦੀ ਹੈ, ਚੀਕਣੀ ਪੱਕੀ ਮਿੱਟੀ, ਇਹਦਾ ਵੱਟਾ ਨਹੀਂ ਗਲਦਾ। ਇੱਥੇ ਵੱਟਾ ਤੂੰ ਏਡਾ ਕੁ ਚਾਹ ਲਾ ਤੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਚਾ, ਕੱਲ੍ਹ ਇਸ ਲਿਆ ਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢੀ ਤੇ ਉਵੇਂ ਹੀ ਪਿਆ ਹੋਣਾ।
ਹੂੰ। ਵੀ ਜਲਦੀ ਗਲਦੀ ਨਹੀਂ ਦੀ।
ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਇਹਨੂੰ ਪੱਟ ਕੇ ਤੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਇਹਦੇ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਤੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ, ਰੋੜੇ ਤੋਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪਾਣੀ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ, ਰੋੜੇ ਉਵੇਂ ਹੀ ਪੈ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ।
ਸਹੀ। ਹੂੰ ਹੂੰ।
ਉਹਨੂੰ ਮੁੜ ਅਸੀਂ ਨਾ ਵੱਢਾਂ ਦੇ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮੁੜ ਰੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਬਰੀਕ ਕਰਨੇ ਆ ਵੀ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ
ਸਹੀ। ਹੂੰ।
ਅਰੇ ਉਹ ਐਵੇਂ ਸਹੀ
ਮਿੱਟੀ ਬਣ ਜਾਵੇ।
ਸਹੀ।
ਵੱਢਾਂ ਦਿੱਤੀ ਰੱਖਿਆ ਉੱਤੇ ਪਾਣੀ ਲਾਈ ਰੱਖਿਆ, ਵੱਢਾਂ ਦਿੱਤੀ ਰੱਖਿਆ ਉੱਤੇ ਪਾਣੀ ਲਾਈ ਰੱਖਿਆ।
ਹੈ ਥੱਲੇ ਉੱਥੇ ਅੱਗੇ ਖੜੋ ਬਾਬਾ ਨਾਲ, ਆਪਦੇ ਬਾਬੇ ਨਾਲ
ਸਹੀ।
ਬੰਦਾ ਵਾ।
ਉਹ ਮੁੜ ਇਹ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮਿਹਨਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ
ਓਏ ਇੱਥੇ ਆ ਵੀਡੀਓ ਬਣਦੀ
ਹੂੰ।
ਤੇ ਆਪਣਾ ਕੀ ਰੇਟ ਥੋੜ੍ਹਾ।
ਪਈ ਹੈ।
ਸਹੀ।
ਰੇਟ ਹੁਣ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ 1000 ਰੁਪਈਆ ਦਿੰਦੀ ਪਈ,
ਹੂੰ।
1000 ਇੱਟ ਦਾ, ਇਹ 800 ਰੁਪਏ ਦਿੰਦੇ,
ਸਹੀ। ਮਿੱਟੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਤੇ ਰੇਟ ਵੀ ਥੋੜਾ।
ਰੇਟ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ। ਹਾਂ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਆਪਾਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ, ਸਹੀ ਗੱਲ ਤੇ ਵੀ ਇਸ ਮਿੱਟੀ ਤੇ 1500 ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ।
ਸਹੀ।
ਜੀਓ ਜੀ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੇ ਆ, ਇੱਥੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਤੇ ਫੇਰੇ ਆ ਕੇ ਉੱਤੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣੀ ਇੱਟਾਂ।
ਹਾਂ।
ਉਹ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨਾ, ਉਹ ਮਿੱਟੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਟਾਈ ਹੋਈ, ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਕੱਢਦੇ ਨੇ, ਸੋਹਣੀਆਂ ਵੀ ਕੱਢਦੇ ਨੇ, ਮਾਲਕ ਦਾ ਵੀ
ਬਿਲਕੁਲ। ਹਾਂ।
ਕਿਤੇ ਉਹਦੇ ਵੀ ਕੱਢਦੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਵੀ ਕੱਢਦੇ।
ਫਾਇਦਾ ਹੈ। ਹਾਂ, ਮਾਲਕ ਦਾ ਵੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈ, ਮਜ਼ਦੂਰ ਦਾ ਵੀ ਫਾਇਦਾ।
ਉਹਦੇ ਹੀ ਵਗ ਜਾ।
ਹੂੰ।
ਉਹ ਪਰਾਂ ਕੀ ਨਾ ਬੱਚੇ ਖੜਾ।
ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਮਿਹਨਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਗੋਂ ਉਨੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਆਮਦਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ,
ਸਹੀ।
ਉਹਦੇ ਬਿੰਤੀ ਜੀ ਕਦੋਂ ਬਣਨੀ,
ਰੇਟ ਵੀ ਘੱਟ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਟਾਂ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ।
ਸਹੀ।
ਉਹ ਕਦੋਂ ਬਣ ਚਾਲੂ?
ਇੱਟਾਂ ਤਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਨਿਕਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ।
ਅੱਛਾ, ਕੱਲ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ।
ਲੱਗ ਤਾਂ ਇੰਝ ਹੀ ਰਿਹਾ ਸੋਹਣੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਹੁਣ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਵੀ ਸੋਹਣੀ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਹੁੰਦੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਵੇਖ ਹੀ ਰਹੇ।
ਨਹੀਂ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮਿੱਟੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਸ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਵਿੱਚ ਇੱਟ ਬੜੀ ਫਸਟ ਕਲਾਸ ਹੈ।
ਹੂੰ।
ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਕਰ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਸਾਡੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਨਿਕਲਦੀ ਪਈ ਹੈ।
ਹਾਂ।
ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਤਾਂ ਯਾਰ ਢਹਿ ਤੇ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਨਿਕਲਦੀ। ਕਿਉਂ ਸਲੀਮ, ਵੇਖ ਪਰੂ ਢਹਿ ਤੇ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਨਿਕਲਦੀ।
ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਫਰ ਨੇ ਕੱਲ ਆਣ ਕੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਵੀ ਤੇਰੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਿਹਤਰ ਹੈ।
नाज़रीन, आपने बात सुनी मज़दूरों की भी कि उनको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, लेकिन ईंट जो है वो ज़्यादा मजबूत बनेगी इसकी, क्योंकि ये सख्त मट्टी है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। हमें सपोर्ट करें, हमें आपकी ज़रूरत है। अल्लाह हाफिज़।